नमस्कार मेहनुस का बिहारी नीज में आपका स्वागत है चलिए जानते हैं रोजगर से जुरी टॉप फाइब वेकंसिस के बारे में आज के इस वेकंसि में हम बात करेंगे इंडियन नेवी, TRBTN, RPSC, GPSC, CGCMHO Office के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे टीचर्स रिक्रूट्मेंट बोर्ट चेननाई की तरप से निकाली गए रिक्तियों के बारे में पद का नाम है Post Graduate Assistant, Physical Education Director, Computer Instructor टोटल नमबर अफ वेकंसिस के बात करें तो कुल मुला कर दोहजार अन्ठानवे पोस्ट पर आवेदन मांगे गए है जहां तक श्यक्षनिक योगिता की बात है तो बैचलर्स और मास्टर डिग्री किसी भी डिलिवन डिस्सिप्लिन में मांगे गए है उम्रसीमा की बात करें तो अधिकतन 40 साल उम्रसीमा तै किया गया है वही आवेदन शुल्क की बात करें तो 300 से 600 रुपीय तै की गए है आवेदन करने की अंतिमती थी 25 मार्श 2021 तै की गई है इच्चुक आवेदक स्क्रीन पर दिये गए वेबलिंग पर जाकर अपलाई कर सकते हैं अब हम बात करेंगे राजस्थान पब्लिक सर्विस कमिशन अजमेर की तरब से निकाली गए रिक्तियों के बारे में पद का नाम है असेस्टन टेस्टिंग ऑफिसर गार्टिन सूपरिंटेंडेड़ टोटल नमबर ओफ वेकेंसिस की बात करें तो कुल मिलाकर पाच पद पर भरती की जा रही है स्ट्रक्षने की योगिता की बात करें तो B.S.C. और M.S.C. की डिग्री होना निवार है उम्रिसीमा की बात करें तो 21 से 40 साल तक उम्रिसीमा तै किये गए है वही अप्लिकेशन फी की बात करें तो 150 से 350 सुर्पी लिए गजा रहा है वही अंतिम्तिती की बात करें तो 16 मार्स 2020 अंतिम्तिती है चुकावेदक नीचे दिये गए डिस्क्रिप्सन बॉक्स में वेब लिंग पर जाकर आविदन कर सकते हैं अब हम बात करेंगे Office of Chief Medical and Health Officer CMHO राजनन्त गाव 36 गर्ड की तरप से निकाले गए डिक्तियों के बारे में पत का नाम है Attendant Lab Technician Social Worker OT Technician Nursing Officer Dental Assistant Staff Nurse A&M Nursing Officer Senior Nursing Officer Physiotherapist MOIUS, IRY, Counselor, Psychologist, Audiologist, Social Worker, TPHV, Technical Assistant, Hospital Attendant, Sanitary Attendant, Medical Officer, ART Counselor, ART Lab Technician टोटल नमबर ओफ वेकसिस की बात करें तो कुल 135 पदो पर आविदन मागे गए हैं जहां तक श्रक्षनिक योगता की बात करें तो 8-10-12-GNM, Diploma या फिर Bachelor या फिर Master degree का होना अनिवार है वही उम्र सीमा की बात करें तो नियून तम 18 साल उम्र सीमा तैगी गई है वही आविदन शुर्क की बात करें तो 100-400 रुपी आविदन शुर्क तैगे गए है वही आविदन करने की अंतिमती थी 22 फरवरी 2021 तक है वही अब हम बात करते हैं गोवा पब्लिक सर्विस कमिसन जीपी एसी पंजी की तरफ से निकाले गए डिक्तियों के बारे में पत का नाम है वेटिरिनरी ओफिसर, स्टेट टेक्स ओफिसर, टेक्निकल ओफिसर, लेक्चुरर, एसोसियेट, प्रोफिसर, डिरेक्टर टोटल नमबर ओफ वेकेंसिस की बात करें तो कुल 44 पदों पर आविदन मांगे गए है वही श्यक्षने की योगिता की बात करें तो मिद्वारों का डिलिवेंट डिसिप्लीन में ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन या सीए, एमबीबीएस या फिर पीसट की डिग्री होना निवार है और उनका अनुभव होना भी अनिवार है वही उम्रिसीमा की बात करें तो अधिकतम उम्रिसीमा 45 साल तया की गई है वही आविदन शुल्क की बात करें तो इन पदों के लिए कोई भी आविदन शुल्क नहीं लिये जा रहा है वही अंतिम्तिती 26 फरबड़ी 2020 तक है और अधिक जानकारे के लिए चुक आवेदक नीचे डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दिये गए वेब लिंक पर जा कर ले सकते हैं वही अब हम बात करते हैं इंडियन नेवी स्पोर्ट्स कोटा की तरफ से निकाले गए डिक्तियों के बारे में बद कराम है और अधिक जानकारी के लिए नीचे दिये गए डिस्क्रिप्सन बॉक्स में जा करें वेब लिंक पर क्लिक कर सकते हैं इसके साथ ही आज के रोजगार समचार में इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद